हालो फ्रेंड्स वेल्कम टो माई योट्यूब चनल तो फ्रेंड्स फाइनली हर्याना स्टाफ स्लेक्शन कमिशन के अंडर जो आपके आल एंड फांफ फिल अप गोए थे कलरक की पोस्टो के लिए अड़र्टाइस्मंट नमबर 05-2019 के अंडर जिसके अंडर आपकी पूरी की पूरी 4858 फ्रेंड्स से व वकेंस ये थी तो फैनली जो आपका सभी कलरक की पोस्टो के लिए रिटैन इग्जामिनेश्ण कंडक्त होने के लिए जा रहा है उसके जो आ कि कब तक conduct होगा और आपके जो admit card है इस return examination के लिए वो कब तक declare होंगे और जो आपका selection process है जिसमें आपका return examination 90 marks का रहेगा और social economic criteria के basis पे आपको 10 number दिये जाएंगे तो total selection process जो आपका 100 marks का रहेगा उसमें आपका जो return examination है उसमें आपकी क्या distribution रहेगे 75%, 25% की और जो आपका social economic criteria के basis पे जो आपको 10 marks दिये जाएंगे वो किस basis पे दिये जाएंगे complete process हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से step away, step discuss करेंगे तो अगर आपने in collect की post ओ के लिए farm को apply किया थो तो अच्छे तरीके से यहां पे समझ लेंगे कब इसका exam होगा और return examination के under आपकी क्या distribution रहेगे marks की और social economic criteria किस basis पे आपको वहां पे 10 number दिये जाएंगे तो front सबसे पहले आप यहां पे official notice देख सकते है जो यहां पे हरयाना staff selection commission की official website पे available है कहां से आपको मेलेगा वो मैं आपको यहां पे बता देता हूँ तो return examination जो आपका selection process में 90 marks का रहेगा वो आपका यहां पे conduct होने के लिए जा रहा है जो कि आपका यहां पे 21 September 2019 से लेके 23 September 2019 तक different different session में फ्रेंट से conduct होगा तो यहां पे जो आपका examination का date time वो किसे दिन आपका exam conduct होगा क्या when उसका रहेगा वो आपको दिया रहेगा आपके admit card है अभी आपका यहां पे admit card declare नहीं हुआ है आपका examination 21, 22 या फिर 23 किस date को होगा किस session के अंडर होगा वो आपका directly admit card में दिया रहेगा तो इसके जो आपके admit card है वो अभी यहां पे declare नहीं हुए है date आप यहां पे देख सकते हैं approximately 14 September 2019 को हर्याना staff selection की official website पे friends आपके जो admit card है वो friends से declare हो जाएंगे जो कि हम next video में अच्छे तरीके से discuss करेंगे कि कैसे इसके admit card को friends से download करना है तो अब हम यहां पे discuss कर लेते हैं जो आप 90 marks का return examination देने के लिए जाएंगे उसमें आपका क्या labels रहेगा और कितनी weightage आपको different subject के लिए दी जाएगी और remaining जो आपके 10 number रहा जाते हैं selection process के अंडर socio economic criteria and experience उसके basis पे आपको किस basis पे आपको number दी जाएंगे वो अब हम यहां पे discuss कर लेते हैं तो जैसा कि आप यहां पे देख सकते है return examination जो आप यहां पे देने के लिए जाएंगे total 100 marks का आपका selection process रहेगा जिसमें से आपका return examination 90 marks का रहेगा और 10 number का आपका socio economic criteria and experience के basis पे आपको marks दिये जाएंगे तो 90 marks का जो आपका return examination conduct होगा इसमें आपको जो 100% में से 75% weightage दी जाएगी journal awareness, reasoning, math, science computer science, English, Hindi और जो आपका respective subject रहेगा उसके बाद जो आपका 25% weightage बच जाती है वो आपको यहां पे दी जाएगी history, current affair, literature, geographics fix environment और culture जो आपका हरयाना का फ्रेंट से रहेगा तो यह जो आपकी यहां पे distribution रहेगा जो आप यहां पे return examination 90 marks का फ्रेंट से देने के लिए जाएंगे 21 से लेके 23 September 2019 तक इन डेट्स में से जिस दिन भी आपका examination फ्रेंट से conductor होगा तो उसके बाद जो आपका 10 marks बच जाते है वो आपको यहां पे social economic criteria और experience के basis पे friends दिये जाएंगे तो जो आपका criteria यहां पे रहेगा social economic criteria जिसके basis पे आपको 10 number दिये जाएंगे उसका आप यहां पे देख सकते हैं तो सबसे पहला आपका यहां पे criteria है if neither the applicant नहीं है तो आपको यहां पे social economic criteria और experience के basis पे friends पांच number दे दिये जाएंगे उसके बाद अगर applicant यहां पे widow है यहां फिर first यहां फिर second child है और यहां पे उनके father की death हो जाती है 42 years age होने से पहले पहले तो उनको यहां पे 5 number जो आपको यहां पे friends दे दिये जाएंगे उसके बाद यहां पे आप देख सकते हैं अगर applicant first या फिर second child है और उनके father की death हो जाती है applicant के 15 year age होने से पहले तो भी आपको यहां पे friends पांच number दे दिये जाएंगे उसके बाद आप यहां पे देख सकते हैं अगर applicant friends दे दिये जाएंगे और अगर कोई आपका experience है तो experience के basis पे आपको यहां पे total 8 number social economic and criteria के basis दिये जाएंगे और 10 number से उपर आपको number यहां पे social economic criteria and experience के basis पे नहीं दिये जाएंगे total आपकी यहां पे 10 number यह friends रहेंगे तो friends यह आपका complete प्रेंट सेलाक्षन प्रोसेस रहेगा कलर्क की जो आपकी यहां पे कंप्लेट 4858 फ्रेंट से वकैंसी रहेंगी तो फिर्ण्स यह था जो लेटेस्ट अपडेट यहां पे कलर्क की वकैंसी के लिए आए कि आपका इग्जामिनेशन कब कंड़क्त होगा इसका जो अफिशल नोटिस है वो यहां से आप डिराक्ट लिए डाउनलोड कर सकते हैं डिराक्ट लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्रेंट से दे दूँगा